नमस्कार मैं शीतल सिंग और आप देख रहे हैं दिल्ली समाचार टीवी हरियाना की कंडाल से एक संसनी केज मामला सामने आ रहा है जिसने पूरे हरियाने को जनजोग के रख दिया है जहां चार से पांस साल के मासूं जस्की उसकी खुदवी ही चाची ने फोन के वायर से उसकी गला गोट के हत्या कर दिया फिलाल तो जस्की चाची पुलिस की गिरिफ्त में है, उनसे पूस्त जारी है आखिर उन्होंने इस वार्दात को अंजाम क्यों दिया, ये देखिया हमारी खासी पूर्टी परिवार की एक महिला का नाम सामने आया है जो कि रिष्टे में जस्की चाची लगती है पुलीस के अनुसार उसे ने मुबायल चार्जर के तार से गला दबा कर वच्चे की हत्या कर दी फिलाल पुलीस ने ठाई मा की गर्वधी आरोपी महला को गिरखतार कर इंदरी कोड में पेश किया है कोड ने उसे तीन दिन की रिमान पर भीज दिया है ताकि पूरे मामने का खुलासा हो सके क्योंकि पुलीस ने हत्या के कारणों का खुलासा नहीं किया है जबकि परीजन रिष्टे में जसकी ताई बत्ताव पर हत्या का आरोप लगा रही है पुलीस द्वारा चाची को हत्या रूपी बनाए जाने पर परीजन उवगरामिनों को विश्वास नहीं हो रहा है इससे कारण उन्होंने रविवार को शहर में प्रदर्शन भी किया और कुलीस की कारे प्रणाली पर सवाल उठाई हाला कि दो पहर बाद परीजन एस्पी गंगाराम पुनिया के आश्वासन पर घर लोट गया परीजन ने उसके आसपास तराश की लेकिन उसका सुराग नहीं लगा इसके बाद ग्रामिनों का शक एक संदिक्ष ब्यक्ति पर गया जो गाउं में भिप्षा मांगने आया था वससे से टीवी पोटेज में भी दिखाई दे रहा था पुलीस ने उस वक्त संदिक्ष ब्यक्ति को हिरास्त में लेकर पूछ ताच की तो सामने आया कि उसने जस का अभरन नहीं किया इसके बाद रात को पुलीस ने गाउं में घर घर जाकर तलाशी ली लेकिन जस और उसके परिवार के चार से पांच घर छोड़ दिये थे 6 अपरेल की सुबर करीब सारे 5 बजे किसी ने जस का शब अपने परोसी के पशु के बाड़े में उपर शेड की छट पर पेख दिया पुलीस ने शब बरामत कर परिजणों के शक क्याधार पर जस की रिष्टे में लगने वाली ताई और उसके पती वसास को थाने बुला कर पुछ ताच की क्यूकि इनके साथ जस की पिता का पहले से खेट को लेकर जगड़ा चल रहा था पूरा गाँ उन्ही को आरोपी मान रहा था लेकर शनिवार को पुलीस ने इस मामने में दूसरी महिला अंजली को गिरफतार कर लिया जो की जस की रिष्टे में चाची लगती है आरोपी महिला करीब देर घंटे तक कोट रूम में रही